नमस्कार फिद्यर्थी मित्रों संशाइन इंटरनेशनल स्कूल मा आप सवनों आर्दिश पागत चे आजे आपड़े धोरंदस फिशेश संश्कूर्ट ने अंदर पद्य तेर गीता मृतम नो अब्याहस करी छू जेनो गुजराती अर्थ थाई छे गीतानों अम्रुद आप सर्वे जानों छोके महाभारत ने अंदर भगवान सिखुरुष्ण द्वरा अर्जुन ने गितानों ग्णियान अप पमा अवेलो हतु एम बात करिये तो हाँ हकिकत मा जो अंच केवा आई तो महाभारत पन ए महाभारत ने अंदर कुण आप सर्वे जानों छोके महाभारत कुल अढ़ार पर्वमा रचायलू छे केटला तो के अढ़ार आणि ए अढ़ार पर्वनी अंदर एक पर्व जो आउतु होई तो एछे बिश्म पर्व आनि ए बिश्म पर्वनी अंदर पगवान सिखुरुष्ण द्वरा अर्जुन ने स्रिमाध भगवत गितानों ग्णियाना पमाग वतु तो एणि अंदर वाद करिये तो जारे महाभरत ने अंदर सामसामे भायो युधनी अंदर होई छे त्यारे अर्जुन ने धाये छे कि आ बदानों वदकरीने मनेशू प्राप्त थसे त्यारे बगवान सिखुरुष्ण अर्जुन ने गितानों ग्णियान आपे छेने गितानी अंदर ग्णियान आपता एमने एक उपदे साइपो छे कि आपड़े यां मात्र सरीरुपी मानस्नों से नास करवानों छे अंदर हेलो आत्मा क्यारे नास पामतों न थी तो अपड़े ए स्लोकोनों गुजराती मा अनुवाद करशुएने समस्चुँ तेर मुकावे गीता मुर्तम जे आपड़े खास संच्कुत मा पुश्वामा आउता अर्थविस्तार माटे ध्याने लेशुँ तो येना प्रस्तावननी वात्त करिये तो अर्जुन्ना सार्थितर रिकते एक जारे भगवान से कुरुष्ण गितानों ग्णियानापे छे त्यारे एने पेलो स्लोक एवो समझावे छे न जायेते मिरियेते वा कदाचीत हो न अयम भुत्वा भवीत हवा न भुय हो अजो नित्य सास्वत अयम पुरानों न हन्यते हन्यमाने शरीरे आ एनू स्लोक छे अवे इस स्लोक नो अपड़े अवियाई करिये तो न जायेते मिरियेते वा कदाचीत हो तो न जायेते मिरियेते वा कदाचीत अटले कौन तो एनू पेलो स्लोक से तो कौन तो एमा पड़े अवियाई तेरी क्या वो एक सब्द मुको पड़े अयम आत्मा अले एनू गुजराती थाई आ आत्मा कदाचीत हो क्यारे एन आपड़ा सब्दार्थ एवरिट लिवाई छे अयम आत्मा कदाचीत हो क्यारे न जायेते जायेते ले जनम तो न थी पच्छी सब्द छे मुरी एते लेके मरतो न थी न मुरी एते मरतो न थी पड़े लिटे नू बाचान तर आवू थाई आत्मा क्यारे पेन जनम लेतो न थी के मरतो न थी पच्छू छे अयम आत्मा हा पच्छू सब्दले शोषका आत्मा भुत्वा फरिवर्ष एटले कोचे भुत्वा एटले थाईने अयम आत्मा आत्मा थैने बवितावा न भुयह न भुयह फरी थवानो पन न थी एव एनु भासांतर से अथ्वा फरी थशे पन नहीं तो बिजिलीटी न भासांतर एव थाई अयम आत्मा भुत्वा आत्मा थैने भुविताव न भुयह फरी थवानो तेवू पन न थी अत्वा फरी थशे पन न थी बदायने खबर छे आत्मा एक बार जन्मलीदो छे क्यारे मर्तो न थी कानके नास्वंत छे शरीर देहरूपी शरीर नाज़ पामे छे तरह आत्मा कोई बिजा शरीर नी अंदर एने जिव तरिक है धारन करे चे त्यां थी बिजा जिव नी अंदर अधार पुरानों ने अंदर वात करेली छे पच्छी सब चे अयम सास्वत पुरानों हो पाच्छी अयमनों सब्द छे अयम एटले आ सास्वत एटले सनातन सनातन सब्द पन थाई काई में सब्द पन थाई पुरानों एटले पुरान तो शुके छे अयम सास्वत पुरानों हो आ आत्मा सास्वत पुरानों मा नित्य अज्जिय अज्जो हो नित्य अटले हमेशा अथवा सदा अज्जो हो अज्जन्मा अने योपन लखो छे अज्जन्मा आउपन लखी सके ज्जन्मा न लेनारों न हन्यते हे हन्यमाने शरीरे हे हन्यतले हनाई जोओ हन्यतले हन्यतले है हन्यतले हन्यतले है शरीरे हन्यमाने हे दे हनाई जता हना आतो न थी येव बाशान तर थाय हन्यमाने एकले हना आतो न थी अपड़े यहां स्लोकने अंदर आवता बद्धार जी सब्दों ने समझी लिदा छे आत्मा क्यारे पन जन्म लेतो न थी मर्तो न थी आत्मा थैने फरी थवानो तेव पन न थी आत्मा सनातन पुरानों मा हम्येशा जन्मन लेना रो शरीर हनाई जता हना तो न थी एनू भासांतर एवरीते थाई छे वहनू पासांतर तमारी समय बोलू छू आत्मा क्यारे पन जन्म लेतो न थी आत्मा थैने फरी थशे तेव पन न थी आत्मा सनातन पुरानों मा काईमी जन्मा न लेना रो शरीर हनाई जता हना तो न थी हना तो एटले मर्तो न थी आत्मा सरीर न नाश पामता एक यारे नाश पामतो न थी न हन्यते हन्यमाने शरीरे एनू बसांतर एवरी थाए छे अपड़ेनू अनुवाद जोए झाल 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 त्यार बाद एनो स्लोक नंबर बेड जे वर्षिक प्रिक्षाने अंदर आपड़े श्लोक पुर्तिने अंदर आएमपी मा छे जातसे द्रुव मुर्तियो द्रुव जन्म मुर्तियो श्यच तस्माद अपरियार अड़ थे सोची तुम अहर शे आपड़े वर्षिक प्रिक्षाने अंदर श्लोक पुर्तिमा छे अने अने अपड़े जुईए तो जातस्ची अहई स्लोक नंबर बे जातस्ची जन्मेल आनू यह एटले खर एखर आज श्यच छे ही आपड़ू छस्टी एक वचन विभक्तिमा थाए जे सब्द्यनी पाच्छ श्यच लागवतो ही छस्टी एक वचन केवाई छे जन्मेल आनू खरेखर मृत्यू द्रुवम अटले मृत्यू द्रुवम अटले निश्चित छे अत्वा नक्की छे तो जन्मेल आनू खरेखर मृत्यू निश्चिते मृत्यू श्यच जन्मा द्रुवम हाँ तो जो जन्मेलानू मृत्यू नक्की होई तो मृत्यू पाम्मानू पामेलू होई व्यक्तिनू पन जन्मा पन नक्की जोई छे एले मृत्यू पामेलानू मृत्यू श्यच जन्मा सब्द छे जन्म जन्मा निश्चिते जन्मेलानू खरेखर मृत्यू निश्चित छे अने मृत्यू पामेलानू खरेखर जन्मा निश्चित छे तस्माद अ परिहार अर्थे तस्माद एटले ते थी त्यां संदी चुटी पड़े छे आरितनों छे तस्माद परिहारियत त्यां संदी आरित पड़े तस्माद परिहार अर्थे एनी संदी एरिते चुटी पड़े छे अवे दो होई एने रमेशा संदी चुटी पड़ती वक्ते तस्माद थे जाए तस्माद परिहार अर्थे ते थी अपरिहार अर्थे एनों गुजरात यह उठाई छे टारी न शकाई तेवी बाबत माँ तारी न शकाई तेवी बाबत माँ पाचरे ना सब्दार को ना पिला छे तमें जोई शकाई शकाई तेवी बाबत माँ अथवा विशे माँ न त्वम त्वम एटले तारे त्वम एटले तारे तारे एटले कोने अर्जू सोची तुम अहर्शी सोची तुम सोकह न अहर्शी न करवो जोई सोके तुम जाता से द्रुव मृत्यु होः द्रुवम जन्म मृत्यु श्यच तस्माद अपरिहार अर्थे न तम सोची तुम अहर्शी जन्मेलानू खरेखर मृत्यु निश्चित छे अने मृत्यु पामेलानू जन्म निश्चित छे तेठी टारी न सकाए तेवी बाबत मा हे अर्जुन तारे शोक न करवो जोईए शोक एटले दुख लगाड़ू जोईए नई तेनू अनुवाद अपणे जोईए आपणे कि दुएम आज स्लोक स्लोक पूरतिनी अंदर छे पुएम एट लगागे तुम्हें मारी सते सते भासंतर लखी सको छो जन्मेनालों खरेखर मृत्यू निश्चित छे अने मृत्यू पामिलानों खरेखर जन्म नक्खी छे तेथी टाड़ी न सकाए तेवी बाबत मां हे अर्जुन तारे सोक करवो जोईये नहीं त्यार बाज हैनों स्लोक नमबर त्रण कर्मने वादी कारस्ते मा फलेशू कदा चनम मा कर्म फलेशे हे तूश मा ते संगतो कर्मनी स्लोक नमबर त्रण कर्म करवामाज तारों अधिकार से फडनी बाबत मा नहीं आपने बहु जानीतों स्लोक छे कर्मा बदा ग्ण्यानी पुरुशों तजगनों माहा पुरुशों आज स्लोक नी चर्षा करता होई छे के कर्म कर्मा मा अश्तारो अधिकार से फड़नी बाबत मा क्यारे पन नई हवे आज लोक छे तमें पाचर स्वाध्यामा जोई शको छो ए अर्थविस्तार ने अंदर पुछाएलो छे तो जेम गुजराती मा अर्थविस्तार हो छे ए म संस्कुत मा पन अर्थविस्तार हो छे एतले ओ श्लोकना अनुवाद कर्याब पछी त्यार्बादेने गुजराती मा अर्थविस्तार करवा नौछे आपणे स्लोक नम्बर 3 ने समझे तो कर्माने अधिकारस्ते कर्माने स्लोक नम्बर 3 कर्म निये लेके कर्म कर्वामा अधिकार अस्ते कर्म कर्वामा आज तारो अधिकार छे तो छुके छे कर्म निये वाल कर्म कर्वामा अधिकार अस्ते तारो अधिकार छे मा फलेशु हूँ तो फलेशु अधिले फड़नी बाबद मा कदाचीत ख्यारे पन नहीं जे सब्दनी पाच्छर सू लागे ते अमेशा विभक्तिनेंदर सस्टी बव वज्जनज होई आ सू होई फाड़ियो सोई तोई भले अने आ सू होई तोई भले फले ये सू कर्म करवा माज तारो अधिकार छे फड़नी बाबतमा कदा चन नह क्यारे पन नही मा कर्म फल ल हे तूर्त्तह तो मां एतले कि तू कर्म एतले कर्मणा फल एतले फडनी हे तूर्तह इच्छा वाड़ो थई छे नहीं एतुर पो हो इच्छा वाड़ो हने कर्मनी माते संगतो हो कर्मनी सब्दे प्यला लेवानो छे इच्छा वाड़ो कर्मनी सब्दे प्यला लेवानो कर्मनी सब्दे प्यला लेवानो कर्मनी वादिकार सथे मा फ्ले शूत कदाचन मा कर्म फ्ल हे तुर्भ हो माते संगत अस्त्व कर्मनी ही कर्म कर्मा माज तारो अदिकार से फड़नी बाबत मा क्यारे पन नहीं मा कर्म फ्ल हे तुत हो एटले मा एटले के तू कर्म एटले कर्मना फ्ल एटले फ्लनी हे तुर्भ एटले शू के छे तू कर्मना फ्लनी इच्छा वारो थईशने कर्मनी माते संगत तस्त्व कर्म कर्मामा तारो संग न थाओ छो केछे कर्मा ना फण्ने विच्छा वाड़ो थैस नहीं अने कर्मा न करवामा तारो संग न थाओ अपड़ेनु अनुवाद चोईए तो कर्मा ना फड़ने इच्छा वाड़ो थैस नहीं कर्मा न करवामा तारो संग न थाओ छो केछे कर्मा न करवामा तारो संग न थाओ अईयां एउ केछे क्या आपड़े मात्र कर्मत करता जत्तु करवान होई छे फड़नी इच्छा राखवाने होती न थी पर एउपन न थी डाख़ात रिकी कोई ओफिसर कर्मकरे पेली तारीक थीले इने त्रिस मी तारीके तो पेली तारीके कर्मकरे तो क्यारे एने पेली तारीक हैनी फड़नी अपेक्सा राखवी जोई ने एने त्रिस तारीक पछी जेना फड़नी अपेक्सा राखवी जोई ये लेखे कर्मकर्वामाज तारो अधिकार छे फॉडनी बाबत्मा क्यारे नहीं कर्म कर्मामा तारो संग नो ठाओ अपणिय। अपनने पेला स्लोक निब्टर अपने आत्मा क्यारे जनमतो नथी, मरतो नथी, त्यांनी चर्चा ख्री। विजा स्लोक नियंदर श्लोक पूर्ती मात्ये शे अने तीजो स्लोक आपड़ा स्लोक ना अर्थ विश्तार मात्ये शे आपड़े आना पाठ टूनिय अंदर मलीशु खुब-खुब आबार दन्यवाजु